Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं कि हम लोग कितना पैसा डालें इन दी crypto मार्केट कि आगे जाके हमारे पास एक सफिशिएंट अमाउंट हमारे अकाउंट में आ जाए। कितने क्रिप्टोज हमने परचेज करने चाहिए, कितने पैसों के हमने यहाँ पे क्रिप्टोज INVEST करने चाहिए कि आगे जाके हम लोग अच्छा सा अपना लाइफ जो है वो स्पेंड कर सकें, अपनी मनपसंद कार परचेज कर सकें, प्रॉपर्टीज परचेज करके, ऐसे बहुत सारे सपने जो हैं हम लोग लेके चलते हैं while we are investing in cryptocurrency. But the question still remains कि कितने क्रिप्टोज हमारे पास होने चाहिए टू लिव अ लाइफस्टाइल जहां पे हम इंस्पायर होते हैं दूसरों से, कितने पैसे हमने यहाँ पे डालने चाहिए in cryptocurrency market. Video start करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपनी crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपनी crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। जब भी हम crypto मार्केट की बात करते हैं या crypto investment की बात करते हैं, हम लोगों के माइंड में हमेशा एक क्वेश्चन रहता है कि कितना पैसा हम एक्चुअली यहाँ पे डालें इन दी crypto मार्केट, कितने क्रिप्टोज हम परचेज करें, कौन से क्रिप्टोज के अलावा ये क्वेश्चन जरूर रहता है कि कितने अमाउंट का आज की डेट पे हम परचेज करेंगे तो आगे जाके हमारे पास एक एक्स अमाउंट आएगा। वो एक्स अमाउंट का टारगेट हर कोई लेके चलता है। बट करेंटली अगर बात करें स्टार्टिंग में कितना पैसा हम लोगों ने INVEST करना चाहिए, ये कहीं ना कहीं एक कंफ्यूजन रहती है एंड इसी कंफ्यूजन को लेके काफी लोग लॉस अकर करते हैं इन दी crypto मार्केट। अब वो कैसे होता है, क्या सारी चीजें हैं एंड आप लोगों ने कितना पैसा डालना चाहिए इन दी crypto मार्केट, इसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। चलते हैं एक बार कॉइनजेको ऐप में मार्केट का हाल देख लेते हैं एंड साथ में बात करते हैं कि कितनी इन्वेस्टमेंट हमारी होनी चाहिए इन दी crypto मार्केट। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया है कॉइनजेको ऐप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is down 2.3%, BTC is down 3.1%, ETH is down 1.6%। The entire market is in red. अब ये क्यों हुई है रेड में, आई एम श्योर इसके बारे में आपको पता होगा, जो यहाँ पे बाइनेंस के साथ हो रहा है, जो सीजी के साथ हो रहा है, स्पेशली उसके रीजन की वजह से यहाँ पे मार्केट जो है वो एकदम रेड में चल रही है आज के डेट में। But now the question comes, जब भी मार्केट नीचे हो हम लोगों ने परचेज करना चाहिए, जब मार्केट रेड में हो तब हमने परचेज करना चाहिए एंड हमने ऑलरेडी INVEST कर रखा है इन दी मार्केट। क्या हमने और पैसे डालने चाहिए इन दी crypto मार्केट, या कितने पैसे हम डालें इन दी crypto मार्केट कि आगे जाके हमारे पास अच्छे खासा अमाउंट आए, एक एक्स अमाउंट आए जिसके बाद हमारी लाइफ थोड़ी इंटरेस्टिंग होगी, जिसके बाद हमारी लाइफ थोड़ी सुकून से निकलेगी। ये क्वेश्चन हर एक के माइंड में रहता है एंड इसी क्वेश्चन का आंसर ढूंढते ढूंढते हम लोग काफी पैसा डाल देते हैं इन दी crypto मार्केट, क्योंकि एक ऐसी जगह है जहां पे काफी लोगों ने अच्छा खासा पैसा भी कमाया। हम लोगों ने भी जब लास्ट टाइम यहाँ पे crypto मार्केट में एंटर करे थे तो हमने अच्छा खासा पैसा यहाँ पे कमा के चले थे। बट 2022 में जहाँ पे एक डंप आया, ऑब्वियसली सबका पोर्टफोलियो नेगेटिव में गया, सबके सब क्रिप्टो जो है वो नेगेटिव में चल रहे हैं from their all time high. So जितने लोगों ने भी यहाँ पे अगर ऑल टाइम हाई में परचेज करा होगा वो लोग कहीं ना कहीं डीसीए करते हुए आ रहे हैं या नए क्रिप्टोज में INVEST कर रहे हैं, looking into the future, looking into कि आगे जाके जब ये मार्केट पॉजिटिव होगी, बुल रन आएगा मार्केट में, so they want to make profit out of this market.
एंड यही एक रीजन है जिसकी वजह से सबसे मैक्सिमम जो है लॉसेज अकर होते हैं। इसको कहते हैं हम लोग रिवेंज ट्रेडिंग। सबसे पहले समझ लेते हैं रिवेंज ट्रेडिंग क्या होता है, उसके बाद बात करेंगे कि कितना पैसा इवेंचुअली हम लोगों ने डालना चाहिए इन दी crypto मार्केट। अब रिवेंज ट्रेडिंग होती क्या है? सो फॉर एग्जांपल हम बात करें बीटीसी हमने आज की डेट में परचेज करा, करेंटली जो प्राइस चल रहा है बीटीसी का दैट इज अराउंड $27,000। एक अजम्पशन, एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल है ये जो हम आपको समझा रहे हैं। 27,000 में हमने बीटीसी आज की डेट में परचेज कर लिया। कल की डेट में और नेगेटिव न्यूज आती है मार्केट में, मार्केट अगर और डंप करती है, मार्केट में साथ साथ बीटीसी भी डंप करता है, बीटीसी आता है to let's say about $20,000। हम लोग नर्वस होते हैं, हम लोग डरते हैं क्योंकि crypto मार्केट अभी भी बहुत नई है फॉर दी वर्ल्ड। आज की डेट में भी लोग डरते हैं अगर कोई crypto फॉल होता है, स्पेशली जो हुआ लूना के साथ, जो हुआ एफटीएक्स के साथ, उसके बाद कहीं ना कहीं हमारा ट्रस्ट लेवल जो है वो कहीं ना कहीं टूट जाता है। सोलाना जब फॉल होना स्टार्ट हुआ था, I know बहुत सारे इन्वेस्टर हैं जो सोलाना से बाहर आ गए थे, लुकिंग इनटू कहीं इसका हाल भी लूना की तरह ना हो जाए, कहीं ये भी कुछ सेंस में ना बिकना शुरू हो जाए एंड हमारी जितनी भी इन्वेस्टमेंट है वो जीरो ना हो जाए। सब लोगों ने वहां पे सेलिंग स्टार्ट करी। वही चीज होगी सबके साथ, सबके साथ वही चीज होती है। इमेजिन अ पर्सन जिसने बिटकॉइन परचेज करा at all time high of $69,000, आज की डेट में वो चल रहा है एट अराउंड $27,000। क्या लोगों ने यहाँ पे INVEST करके रखा होगा कि वो डर के यहाँ पे crypto मार्केट से बाहर निकल गए होंगे? I am sure वो बाहर निकल गए होंगे, उन्होंने यहाँ पे लॉसेस बुक कराए होंगे। नाउ व्हाट हैपन्स, उसके बाद क्या होता है, वो इंटरेस्टिंग चीज है यहाँ पे। जहां पे हम लोग मार्केट से लॉस अकर करके बाहर चले जाते हैं, तो यहाँ पे दो चीजें होती हैं। सबसे पहला कि ठीक है, हमें लॉस हो गया एक ट्रेड में, हम लोग ट्रेड से बाहर आ गए, हमें उस crypto में लॉस हुआ है, हम वो लॉस बुक करके हम बाहर आ चुके हैं। बट एक दूसरे टाइप की मेंटालिटी होती है जो सारे ह्यूमन बींग्स में होती है, विच इज रिवेंज ट्रेडिंग, कि मुझे बीटीसी से नुकसान हुआ है, मैं बीटीसी से ही प्रॉफिट निकालूंगा एंड इतना पैसा यहां से रिकवर करूंगा जो मैंने यहां पे गवाया है। आदमी और पैसा डालना स्टार्ट करता है, not only in BTC, BTC तो मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर में बता रहा हूँ, जिस भी crypto में हमने लॉस अकर करा है, हम लोग ये सोचते हैं कि वापस उसमें और INVEST करें क्योंकि उस मार्केट में हमें लॉस हुआ है, अब उसी मार्केट से हम लोग यहाँ पे प्रॉफिट गेन करेंगे। जितना ज्यादा आप पैसा डालते हो उतने ही ज्यादा आप लॉसेज में चलते रहते हो बार बार, बिकॉज मार्केट जहां पे वॉलेटाइल है वहां पे हल्का सा स्लाइटली नेगेटिव मूव आपको और मजबूर कर देगा to enter into more losses, into further losses. And ये सबसे ज्यादा मैक्सिमम होता है when you do a future trade. जो लोग फ्यूचर ट्रेड करते हैं उनको इसके बारे में पता होगा, वो सबसे ज्यादा ये चीज करते हैं क्योंकि फ्यूचर ट्रेड में लॉसेस की गुंजाइश बहुत ज्यादा है। जहां पे फ्यूचर ट्रेड में आपको लॉस होता है, एक अंदर से फीलिंग आती है कि अब तो इस फ्यूचर मार्केट में ही मैं अपने प्रॉफिट निकालूंगा। स्पॉट में फिर भी थोड़ा यहाँ पे आप होल्ड करके चल सकते हो अपने क्रिप्टोस, जहाँ पे जो crypto आपने परचेज कर रखे हैं या जो आपकी इन्वेस्टमेंट है जिन भी crypto में, अगर उनका एक फ्यूचर नजर आता है, उनका रोड मैप आपको अच्छा नजर आता है, so you can still hold on to those cryptos. Futures में ये ऑप्शन आपको नहीं मिलता। तभी आपको हम बोलते हैं चाहे आप फ्यूचर्स में ट्रेड कर रहे हो, चाहे आप यहाँ पे कॉपी ट्रेड कर रहे हो, हमेशा स्टॉप लॉस लगाना कभी भी मत भूलना। अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगाओगे तो अनजाने में आपका लॉस जो है वो काफी ज्यादा हो सकता है, which can lead into multiple losses. ये एक एग्जाम्पल था।
Now coming back to the question कि कितने क्रिप्टोज हमने परचेज करने चाहिए, कितना इन्वेस्टमेंट करना चाहिए इन दी crypto मार्केट ताकि आगे जाके हमारे पास एक अच्छा खासा अमाउंट हो। अब ये हर आदमी के लिए डिफरेंट अमाउंट रहता है, हर आदमी सेम अमाउंट नहीं कमाता on a monthly basis. According to your investment, according to your earning, आप यहाँ पे INVEST कर सकते हो इन दी crypto मार्केट। आप लोग यहाँ पे पैसा लगा सकते हो इन दी crypto मार्केट, बट यहाँ पे पैसा लगाने से पहले आपके पास बाकी की चीजें जो हैं वो पूरी तरीके से तैयार होनी चाहिए, लाइक योर हेल्थ इंश्योरेंस, बाकी के इंश्योरेंस जो भी आपने लेने हैं। Yes, crypto market is somewhere जहाँ पे आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो, बट यहाँ पे दो तीन चीजें हैं जिसका आपने ध्यान रखना है। सबसे पहले आपने एक बजट डिसाइड करना है कि कितना आप मंथली बजट, अगर आप एसआईपी में परचेज करते हो हमारी तरह, तो एक मंथली आप कितनी एलोकेशन आप परचेज करना चाहते हो ऑफ द क्रिप्टोस, चाहे फिर वो एक ही crypto में आप एसआईपी कर रहे हो या आप मल्टीपल crypto परचेज करने की सोच रहे हो, जो आपने एक मंथ में फिक्स करा है। So let's say for example कि हम बोलते हैं महीने में हम दो हजार रुपए लगाएंगे, उससे ज्यादा पैसा हम नहीं लगाएंगे इन दी crypto मार्केट। सो हर मंथ आप दो हजार रुपए जब लगाते हो, यू आर मेंटली सेटिस्फाइड कि ठीक है यार, मैंने दो हजार की एक एसआईपी स्टार्ट करी है, let's say in crypto market, वहां पे हम दो हजार रुपए लगाएंगे। अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने वही crypto दोबारा परचेज करना है जो आपने पहले से पोर्टफोलियो में होल्ड करके रख रखा है, या कोई नया crypto यहाँ पे परचेज करना है। वो जब आप परचेजेस कर लेते हो ऑन दैट पर्टिकुलर मंथ, चाहे आपके पास कितना भी ल्यूक्रेटिव ऑफर आए, चाहे कोई crypto कितना भी फॉल करे, you need to control your emotion. Emotional buying नहीं करनी है कि ये तो फॉल हो गया बहुत ज्यादा, इसमें थोड़ा और पैसा डाल देते। जहां पे आप ऐसा स्टार्ट करते हो, आपने एक हजार रुपए भी अगर एक्स्ट्रा डाल दिए एक महीने में, इट इज फॉर श्योर कि नेक्स्ट मंथ आप और पैसा डालोगे। जैसे ही कोई मार्केट में एक्टिविटी होती है आप और पैसा डालोगे। एंड पूरे मंथ में ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस हम लोगों को मिलते हैं to enter into cryptos, to enter into new cryptos या पुराने क्रिप्टोज को परचेज करने में। जहां पे सीपीआई डेटा आज की डेट में सामने आता है, जहां पे एफओएमसी की मीट होती है, वहां पे मार्केट ज्यादा वॉलेटाइल रहती है। तो मंथली जब आप INVEST कर रहे हो in the crypto market, look out for the day जहां पे आपने INVEST करना है। The second most important thing यहाँ पे जो आप लोग कर सकते हो टू डिसाइड कि कितने क्रिप्टोज आपके पास होने चाहिए, कि आपको कोई नया crypto अगर समझ में आता है या कोई क्रिएटर जिसको आप फॉलो करते हो वो कोई नया crypto बताता है, जरूरी नहीं है कि आपके पास सारे वो क्रिप्टोज हो। हम लोग यहाँ पे काफी क्रिप्टोज की बात करते हैं, काफी टोकन्स की बात करते हैं, जरूरी नहीं है आप सब में INVEST करो। It is important for you to do your research. अब ये लोग क्यों बोलते हैं? क्योंकि कोई ऐसे क्रिप्टोज हो सकते हैं जो इवेंचुअली यहाँ पे लॉस भी करवाए हम लोगों का। जो जरूरी नहीं है उतना ही ज्यादा पंप हो जितना प्रॉब्ली बाकी के क्रिप्टोज पंप हो रहे हैं हमारे पोर्टफोलियो में। हम लोग अपना रिस्क लेके अपना पैसा डाल रहे हैं, आप लोग अपना रिस्क लेके अपना पैसा डाल रहे हो। सो थिंक ओवर इट। जब भी आप कोई crypto परचेज करने की सोच रहे हो, चाहे वो नया crypto हो चाहे पुराना crypto हो, ऑलवेज अपनी रिसर्च जरूर करिएगा एंड तभी उसमें INVEST करिएगा। बिकॉज होता क्या है, हम लोगों ने फॉर एग्जांपल सारा पैसा जितना भी हमने एलोकेट करा था फॉर दी crypto, हम बोलते हैं नेक्स्ट टेन मंथ तक हम दो दो हजार रुपए लगाते।
बीस हजार रुपए हम टोटल लगाएंगे इन दी crypto मार्केट। अब बीस हजार रुपए हमने लगा दिए इन दी क्रिप्टोज, हमारा पोर्टफोलियो एकदम तैयार है, उनको हमने स्टेक करके रख रखा है एंड we are sure कि हम इसको लॉन्ग टर्म होल्ड करेंगे, चाहे मार्केट जितनी मर्जी वॉलेटाइल हो जाए, हम और पैसा नहीं डालेंगे। सडनली एक नया crypto आता है मार्केट में विच लुक्स अमेजिंग, जिसके बारे में सब लोग बात कर रहे हैं। हमारा कहीं ना कहीं मन करता है यार ठीक है बीस हजार तो मैंने लगा रखे हैं, दो हजार रुपये और लगाता हूं, ये crypto भी परचेज कर लेता हूं। इन चीजों से आपने दूर रहना है। जब आपने अपने माइंड में सेट कर दिया था एक टारगेट टू INVEST, उतना ही पैसा आपने INVEST करना है, उससे ज्यादा पैसा आपने मार्केट में नहीं लगाना है, कम व्हाटसोएवर। इमोशनल बाइंग बहुत सारे लोग करते हैं मार्केट में। काफी लोग बोलते हैं नहीं यार आप बीटीसी परचेज करते हैं। सडनली एक ट्रेंड आता है जहां पे सब लोग बीटीसी परचेज कर रहे होते हैं। सडनली एक ट्रेंड आता है जहां पे सब लोग altcoins परचेज कर रहे होते हैं। यस we know कि जहां पे बुल रन की बात होती है वहां पे altcoin ज्यादा परफॉर्म अच्छा करते हैं दैन बिटकॉइन और इथेरियम। वहां पे ज्यादा परसेंटेज रिटर्न हम लोगों को मिलता है in the altcoins than probably a Bitcoin and Ethereum. But आपके पास कौन से क्रिप्टोज है इवेंचुअली वो मैटर करेगा। कितना पैसा आप कमाना चाह रहे हो, जरूरी नहीं है एक हज़ार की वैल्यू जो मेरे लिए है वही एक हज़ार की वैल्यू आपके लिए हो। शायद मेरे लिए एक हज़ार की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा हो, शायद आपके लिए एक हज़ार की वैल्यू कुछ भी ना हो। सो दोनों की इन्वेस्टमेंट जो है वो सेम नहीं रहेगी। मेरी इन्वेस्टमेंट कुछ और होगी according to my spending power, आपकी इन्वेस्टमेंट कुछ और होगी according to your spending power. उसमें हमने लिमिटेड रहना, उसमें हम ज़्यादा INVEST करके ये सोचें कि नहीं थोड़ा और पैसा डाल देते हैं यार, थोड़ा और पैसा डाल देते हैं, इवेंचुअली जब हम लोग सेल करेंगे तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट यहाँ से निकालेंगे। प्रॉफिट आप फिर भी निकालोगे। इसमें एक और चीज़ है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कितना पैसा हम लोग डालें इन दी crypto मार्केट। हमेशा जितना आप स्पेंड कर सकते हो उससे थोड़ा सा कम पैसा आप डालो हमेशा इन दी crypto मार्केट। उसका रीजन बहुत सिंपल है, crypto मार्केट यस प्रॉफिट काफी अच्छा दे सकती है हमें इन दी फ्यूचर, इसमें कोई भी शक नहीं है। Crypto मार्केट में हमें जहां पे रिटर्न्स इतने अच्छे मिलते हैं, एवरीबडी इज एक्साइटेड एंड हमेशा हम लोग सोचते हैं कि थोड़ा और पैसा डालें। बट crypto मार्केट में आपने होल्ड करके चलने पड़ेंगे अपनी इन्वेस्टमेंट्स को, आपने होल्ड करने पड़ेंगे अपना पोर्टफोलियो जहां पे आपने डिफरेंट क्रिप्टोज परचेज करें, एंड वो होल्ड आप तभी कर पाओगे जब आपने ज्यादा पैसे नहीं डाले। आप जितना स्पेंड कर सकते हो उससे थोड़े कम पैसे डालें तो yes you will be able to hold your cryptos. It will be easier for you, क्योंकि आप हर दिन सुबह उठ के अपना पोर्टफोलियो नहीं देख रहे होगे। आप हर दिन सुबह उठ के कॉइन गेको या यहाँ पे सीएमसी की बात करें तो वो ओपन करके आप चार्ट्स नहीं देख रहे होगे कि कितने का ये बिटकॉइन पहुंच गया, कितने का you know Ethereum पहुंच गया, कितने का शिबा पहुंच गया, कितने का ईडीए पहुंच गया, वो आप हर दिन नहीं देख रहे होगे। जहां पे आप पहले से डिसाइड करके चलते हो कि ईथ मैंने आज परचेज करे हैं, लेट्स से पांच यहाँ पे ईथ परचेज करें, अब मैं ये खोल के देखूंगा आफ्टर फाइव ईयर्स, अब मैं खोल के देखूंगा टिल 2025 की वहां पे क्या हाल चल रहा है। बट बीच में आप उसके बारे में पढ़ते रहते हो, कोई पॉजिटिव न्यूज कोई नेगेटिव न्यूज वो आप करते रहते हो, तो वो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे इन्वेस्टमेंट से ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपडेटेड रहो अबाउट द crypto जिसमें आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि आप होल्ड करके चलो अपने क्रिप्टोज, आप उनको टाइम दो टू ग्रो।
रातों रात कोई crypto ग्रो नहीं हो रहा, रातों रात कोई crypto एकदम मिलियन डॉलर्स में नहीं पहुंच रहा। It will take time. 2022 जहां पे हमने पूरा साल बिताया इन दी बियर मार्केट, जब बुल रन आएगा ना तो बहुत सारे लोग जो ये बोलते हैं कि crypto मार्केट तो खत्म हो गई, अब कुछ नहीं रहा crypto मार्केट में, शिबा कुछ नहीं है, ईथ कुछ नहीं है, बीटीसी कुछ नहीं है, यही लोग आके बोलेंगे यार तुमने कितने का परचेज करा था, एंड आप तभी आंसर कर पाओगे जब आपने कम इन्वेस्टमेंट लगाई है, because you will be able to hold it. जहां पे मार्केट वॉलेटाइल रहती है वहां पे आप डरोगे नहीं, वहां पे आप नर्वस नहीं होगे। So look into your investment, look into कितना पैसा आप डाल सकते हो। हर आदमी का इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी अलग होती है, मेरी अलग है, आपकी अलग है, and that is the fun of it. यही मजा है crypto मार्केट का, जहां पे आप अकॉर्डिंग टू योर चॉइस आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। कितना पैसा आप यहाँ पे डेडिकेट करना चाह रहे हो फॉर दी crypto मार्केट, ये आप पहले से डिसाइड करके चलो। जहां पे आप पहले से ये डिसाइड करके चलते हो कि कितना पैसा आपने निकालना है, उससे भी इंपॉर्टेंट है कि कितना पैसा आपने डालना है, वो आप पहले से डिसाइड करके चलो, एंड वो कोई एक फिक्स फिगर किसी के लिए भी नहीं हो सकती। विद that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.